नमस्कार किसान मित्रों, मैं आज आप लोगों को कॉलीफ्लावर मतलब फूल गोभी जिसको हम कहते हैं, उसका एक ऐसा इंसेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ जो कि हमारे फील्ड को डैमेज ही नहीं करता है बल्कि हमारे उत्पादन को बिल्कुल ज़ीरो कर सकता है। थोड़े से लापरवाही बरतने से हमारे उत्पादन को जो है बिल्कुल ज़ीरो कर सकता है। तो इसी के बारे में मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ, इसीलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो ये जो हमारे फील्ड में जो देख रहे हैं, लीफ को जो है पूरा वेब की आकार का बना दिया है। ये होता है मेनली दो इंसेक्ट से। ये इंसेक्ट का नाम है, एक हो गया डायमंड बकमॉथ DBM जिसको हम कहते हैं, और दूसरा हो गया लीफ वेबर। इसका नाम से ही स्पष्ट है कि ये क्या करता है। ये जो है हमारे लीफ को अंदर से, मतलब लीफ के जो इनर सरफेस का जो पार्ट होता है उस पे मैन ये चिपका रहता है और अपना लार्वा जो है वहीं पे देता है। ये हमारे लीफ को बिल्कुल जो है स्केलेटन की तरह, मतलब शरीर में जो है पूरा पत्ती को चट कर जाता है और उसमें सिर्फ वेन और आर्टरी जो है बच जाता है। तो इसका क्या उपाय किया जा सकता है, यही मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि इसका क्या हम केमिकल ट्रीटमेंट करें या ऑर्गेनिक ट्रीटमेंट इसका क्या है, जिससे कि हमारे फील्ड में कम से कम नुकसान पहुँचे। तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, अगर केमिकल का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो क्विनेलोफॉस या क्लोरोपाइरीफॉस 0.05% जैसे संपर्क कीटनाशकों का छिड़काव करें। संपर्क कीटनाशकों कहने का मतलब है कि वो लीफ के कांटेक्ट में हमेशा रहता है। पाँच M L per litre of water आपको इस्तेमाल करना है। और दूसरा, अगर ऑर्गेनिक इस्तेमाल करना चाहते हैं तो फोर परसेंट नीम के बीज की गिरी के अर्क को सिर के दीक्षा अवस्था में लगाने के बाद, यानी रोपण के सत्रह से अट्ठाईस दिनों के बाद आपको खेत में प्रयोग करना है। ये नीम सीड कर्नल होता है, ये हिंदी में मैंने दिया है जो कि आप लोगों को आसानी हो पढ़ने में। तो आप लोग इस दोनों में से या तो केमिकल कंट्रोल करें, नहीं तो ऑर्गेनिक कंट्रोल आप अपने फील्ड में इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक।